लेकिन क्रॉस मल्टीप्लिकेशन वाला जब बड़ा वाला आएगा तब देखेंगे, सीखेंगे इसको। पहले अभी फिफ्टीन, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन यानी फिफ्टीन एल सी एम है, फिफ्टीन से हम मल्टीप्लाई करेंगे। तो x minus five divided by three, इसको पूरा फिफ्टीन से मल्टीप्लाई करेंगे, is equal to x minus three divided by five into fifteen. तो ये डिवीज़न में है, तीन पूरा डिवीज़न में है, तो थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, तो five into x minus five is equal to five one ज़ा फाइव थ्री ज़ा, तो three into x minus three. अभी इसको हम अंदर मल्टीप्लाई कर देते हैं, five x minus twenty five is equal to three x, three three ज़ा नाइन। अभी थ्री को इधर ट्रांसपोर्ट कर, कर देते हैं, ट्वेंटी फाइव को उधर ट्रांसपोज कर देते हैं, मतलब five x minus three x हो जाएगा, प्लस है तो माइनस हो जाएगा, ये ट्वेंटी फाइव माइनस है तो उस तरफ प्लस हो जाएगा, twenty five minus nine. Five x minus three x आता है टू एक्स और ट्वेंटी फाइव माइनस नाइन आता है सिक्सटीन। अभी दोनों तरफ दो से डिवाइड कर दो तो ये दो दो कट जाएंगे, यहाँ एट टू ज़ा सिक्सटीन, तो x is equal to eight. तो ये हमारा चार नंबर का आंसर है। अभी पाँच नंबर पे चले जाते हैं। अभी पाँच नंबर पे आते हैं, ये तीन है, ये तीन है, ये चार है, तो इसको काटने का रास्ता एलसीएम चार फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व से सब मल्टीप्लाई कर दो, नीचे वाला हिस्सा सब कट जाएगा। तो पहले लिख लेते हैं, बाद में ट्वेल्व मल्टीप्लाई करके लिख लेते हैं इसको। तो ट्वेल्व मल्टीप्लाई बाय, ये पूरा है देखिए, three t minus two by two, three t अरे sorry three t minus two divided by four minus two t plus three divided by three, अभी bracket close, is equal to two by three minus t multiply by twelve. अभी ट्वेल्व को एक एक हिस्से से मल्टीप्लाई करेंगे, ये पूरा साथ में है, इसको डिवाइडेड बाई फोर किया है, तो ट्वेल्व इसको साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री से कट जाएगा, तो ये आ जाएगा three into three t minus two. अभी ट्वेल्व यहाँ पे मल्टीप्लाई करते हैं तो ट्वेल्व मल्टी तो थ्री और फोर कट जाएगा, तो ये आ जाएगा minus four into two t plus three. ये वाला हिस्सा ख़त्म। अभी उस तरफ चले जाते हैं, इज इक्वल टू ट्वेल्व पहले वाले में मल्टीप्लाई करते हैं, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, फोर टू ज़ा एट, तो एट माइनस ट्वेल्व टी, यहाँ तो नीचे कुछ है नहीं तो कटेगा नहीं। अभी इसको ओपन कर देते हैं, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री टू ज़ा सिक्स, अभी माइनस फोर को अंदर मल्टीप्लाई करते हैं, माइनस फोर टू ज़ा eight T, minus four three ज़ा twelve is equal to eight minus twelve T. तो पहले टी इकट्ठा कर लेते हैं, नंबर सब इकट्ठा कर लेते हैं। Eight plus nine, nine minus eight है तो एक टी बचा, माइनस ट्वेल्व माइनस सिक्स है, दो नेगेटिव नंबर है तो उसको जोड़ो और जिसकी साइन बनती है उसकी लगा दो, नेगेटिव नंबर है तो नेगेटिव की लगा दो, पॉजिटिव है तो पॉजिटिव की लगा दो। तो बारह छः अठारह, दोनों में माइनस साइन है तो minus eighteen is equal to eight minus twelve T. तो अभी ट्वेल्व को इस तरफ लेके आते हैं और एटीन को उस तरफ लेके आते हैं, मतलब ट्वेल्व को इस तरफ ट्रांसपोज कर देते हैं तो ट्वेल्व टी आ गया और एटीन को उस तरफ ट्रांसपोज कर देते हैं। ठीक है, तो अभी आ गया thirteen T is equal to eighteen plus eight is equal to twenty six. तो टी इज इक्वल टू दोनों तरफ थर्टीन से डिवाइड कर लो तो थर्टीन टू ज़ा ट्वेंटी सिक्स, तो T is equal to two. तो ये हमारा नंबर फाइव ख़त्म हो गया। अभी छः में जाते हैं। छः में क्या बोलते हैं कि m minus m minus one by two और थ्री, अगेन छः से मल्टीप्लाई हो गए, m minus m minus one by two, इसको पूरा छः से मल्टीप्लाई कर देते हैं। क्यों करेंगे? क्योंकि टू है, थ्री है, सिक्स है, तो सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो दो भी कट जाएगा, उस तरफ तीन भी कट जाएगा। Is equal to six multiply by one minus m minus two by three. अभी छः को अंदर मल्टीप्लाई कर देते हैं तो सिक्स में एम के नीचे कुछ नहीं है तो ये सिक्स एम हो जाएगा। अभी टू थ्री ज़ा सिक्स, तो three into m minus one रह जाएगा। अभी छः को अंदर मल्टीप्लाई कर देते हैं, six into six multiply by m minus two by three, तो यहाँ भी कट जाएगा, थ्री टू ज़ा सिक्स, तो ये ऐसा आ जाएगा। यहाँ पे मैंने स्टेप ज़रा स्किप किया है, लेकिन ऐसा ही हुआ है, सोच लो कि सिक्स पहले यहाँ मल्टीप्लाई हुआ फिर टू से कट गया तो ये आ गया। तो six m minus three m minus into minus plus three one ज़ा थ्री इज इक्वल टू, यहाँ छः लगा दिया, माइनस टू अंदर मल्टीप्लाई किया, two m minus into minus plus two two ज़ा फोर।
अभी जितने एम है पहले इकट्ठे कर लो नंबर, फिर बाद में सोचेंगे क्या करना। Six m minus three m तो three m plus three is equal to यहाँ पे six four ten minus two m. तो टू एम को इस तरह ट्रांसपोज कर देते हैं और उसको इस तरफ लेके जाते हैं, तो ये आ जाएगा। चलो करके बताते हैं आप। Three m plus two m, three को उस तरफ को दी लगाया तो टेन माइनस थ्री, तो ये हो गया five m is equal to seven. दोनों साइड फाइव से डिवाइड कर दो तो m is equal to ये पाँच पाँच कट जाएगा। मल्टीप्लिकेशन में है तो डिवीज़न से कट जाएगा, माइनस है तो प्लस से कट जाएगा, डिवीज़न है तो मल्टीप्लिकेशन से कट जाएगा। सिंपल लॉजिक से चलना है, बहुत कॉम्प्लिकेटेड लॉजिक नहीं है। अभी इस तरफ आ जाते हैं, इसमें कोई सेवन नंबर में बड़ी कोई मल्टीप्लिकेशन वाला कहानी नहीं है, सिर्फ अंदर मल्टीप्लाई करके ही आगे चलना है। तो पहले कॉपी कर लेते हैं, three into t minus three is equal to five into two t plus one. तो पहले तीन अंदर मल्टीप्लाई कर लेते हैं, थ्री टी माइनस नाइन। अभी पाँच मल्टीप्लाई कर लेते हैं, फाइव को अंदर मल्टीप्लाई कर देते हैं, फाइव टू ज़ा ten t plus five one ज़ा फाइव। अभी ट्रांसपोजिंग की बात आ गई तो किसको कहाँ ट्रांसपोज करेंगे? अभी इसको इस तरफ ला सकते हैं, इसको इस तरफ ला सकते हैं, दोनों तरफ से पॉसिबल है। तो आपको जिस तरफ मर्जी पड़े कर लो। टेन टी को इस तरफ लाना है तो इस तरफ लेके आओ, तो three t minus ten t is equal to nine को उस तरफ लेके जाओ, नाइन प्लस फाइव, तो माइनस नाइन को खुद ही लगाया तो प्लस नाइन हो गया। अभी ये आ जाएगा minus seven t is equal to fourteen, तो सेवन सेवन माइनस सेवन से डिवाइड करो तो minus seven minus seven cut जाएगा और ये रह जाएगा सेवन वन जा सेवन टू जा फोर्टीन, तो t is equal to minus two. अभी आ जाते हैं नंबर आठ पे। ये सिर्फ ब्रैकेट ओपन करने का ही है, लेकिन इक्वल इक्वल टू साइन कहाँ पर है लगा ही नहीं है, मैं देख लेता हूँ टेक्स्ट बुक में। चलो Equal to sign fourteen fifteen minus y minus four two y minus nine five y plus six is equal to zero. तो इज इक्वल टू ज़ीरो वाली साइन यहाँ पे है, इज इक्वल टू ज़ीरो वाली है। चलो अभी इसको सॉल्व करते हैं। तो पहले लिख लेते हैं इसको ऐसे ही, fifteen into y minus four minus, ये z है कि टू है, क्या है भाई, टू ही होना चाहिए, z तो नहीं हो सकता। Two into y minus nine plus five into y plus six equals zero. अभी देयरफॉर करके नीचे आते हैं, फिफ्टीन को अंदर मल्टीप्लाई करते हैं, fifteen y minus sixty is equal to minus two को अंदर मल्टीप्लाई करते हैं। स्टेप बाय स्टेप दिमाग अगर स्टार्ट करना है तो दिमाग से पहले साइन मल्टीप्लाई करो, बाद में नंबर मल्टीप्लाई करो। Minus into plus is equal to minus two into y is equal to two y, minus into minus is equal to plus two nine ज़ा एटीन प्लस फाइव, प्लस यहाँ पे प्लस है तो plus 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 five into y five y plus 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 five six ज़ा थर्टी इज इक्वल टू ज़ीरो। पहले जरा स्टेप वाइज करो, फिर बाद में अपने आप आ जाता है वो। अभी वाई वाई एक साथ जोड़ लो और नंबर्स जोड़ लो, fifteen y minus two y तो हो गया थर्टीन वाई, अभी फाइव वाई तो हो गया एटीन वाई, तो अभी वाई कितने हुए एटीन वाई। अभी बाकी के नंबर जोड़ लो, thirty minus sixty is equal to minus thirty plus eighteen is equal to minus twelve. Simple है, नेगेटिव प्लस पॉजिटिव, एक नेगेटिव है एक पॉजिटिव नंबर है, तो बड़े में से छोटे को निकालो और बड़े में साइन नेगेटिव है तो नेगेटिव लगा लो, ठीक है। तो अभी आ गया minus twelve is equal to zero. Eighteen y twelve को ट्रांसपोज कर दो और दोनों को एटीन से डिवाइड कर दो, तो y हो गया twelve upon eighteen is equal to six two ज़ा ट्वेल्व और टू डिवाइडेड बाई टू सिक्स ज़ा टू सिक्स सिक्स थ्री ज़ा एटीन, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, सिक्स थ्री ज़ा eighteen, y is equal to two by three. तो ये हमारा आंसर है। अभी आता है नौ नंबर पे।
कहानी नौ नंबर पे कहाँ आती है? अभी बड़े बड़े हैं, सिर्फ दिखावे के हैं, थोड़ा पेशेंस चाहिए होता है और कुछ नहीं है। आराम से मल्टीप्लाई करो, माइनस साइन मल्टीप्लाई करो, नंबर मल्टीप्लाई करो और धीरे धीरे आगे बढ़ते जाओ। तो three into five z minus seven, three into five z minus seven, ये जेड का डिज़ाइन थोड़ा चेंज कर दिया क्योंकि टू और जेड में मेरे को बहुत कन्फ्यूज़न होता है। Minus two into nine z minus eleven is equal to four into eight z minus thirteen और माइनस सेवनटीन। ठीक है, चलो अंदर मल्टीप्लाई कर लो पहले। थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन जेड, थ्री सेवन ज़ा twenty one, minus plus minus two, nine ज़ा eighteen z minus minus plus two eleven ज़ा twenty two is equal to plus ही है four plus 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 four two eight four ज़ा thirty two z plus minus minus thirteen four ज़ा फिफ्टी टू माइनस सेवनटीन। अभी जोड़ना स्टार्ट कर लो, तो fifteen z minus eighteen z तो माइनस थ्री जेड बचे। अभी थर्टी टू में से थ्री जेड निकालो तो ट्वेंटी नाइन जेड बचे। तो इस तरफ जेड वाला पोर्शन ट्वेंटी नाइन जेड है, ये खत्म हो गया, ट्वेंटी नाइन जेड है। अभी minus twenty one minus twenty two तो प्लस वन ही बचा। ये वाला इस तरफ वाला हिस्सा इक्वल टू कहाँ आ गया भाई? हम्म, ओ भाई साहब, ओ भाई साहब, ओ भाई साहब, कुछ तो लफ रहा है। इक्वल टू की उस तरफ चला गया मैं। ये फिफ्टीन जेड है, ये fifteen z minus eight z three z आ गया, ट्वेंटी टू माइनस प्लस वन आ गया is equal to thirty two z z minus fifty two minus seventeen. अभी थर्टी टू को थ्री को हम इस तरफ लेके आते हैं, उसको इस तरफ लेके आते हैं, तो thirty two z plus three z is equal to, ये दोनों को इस तरफ लेके आया, थर्टी टू प्लस ये माइनस को इस इधर को दी मारी, प्लस हो गया। अभी fifty two plus seventeen plus one हो गया, तो ये हो गया पैंतीस जेड और ये हो गया सेवन प्लस एट nine ten seventeen, z is equal to seventy. यहाँ दोनों थर्टी फाइव से डिवाइड कर लो, ये पैंतीस पैंतीस कट जाने हैं और यहाँ पे आ जाएगा टू, तो आंसर हमारा z is equal to two. भाई हमारा ब्लैक वाला इंक ख़त्म हो गया है, तो हम एक लास्ट वाला ब्लू से कर लेते हैं, फिर मैं इंक भरूंगा, आपका टाइम वेस्ट नहीं करूंगा।
दस नंबर। अभी ये वाला है, थोड़ा पॉइंट वाला है, तो पॉइंट वाला थोड़ा समझ लीजिए कि पॉइंट निकालना कैसे है। तो इसमें पॉइंट है क्या पहले ये समझ लीजिए। तो कोई भी नंबर है, आप नंबर चार नंबर में लिखता हूँ, आप देखिए three thousand five hundred forty two, ये वाला थाउजेंड है तो इसके एक नंबर आ, आ जाने के लिए यहाँ थाउजेंड्स है तो यहाँ हंड्रेड है, हंड्रेड है कि इसके बाद में टेंस है, टेंस के बाद में वंस है, मतलब आगे आगे जितना नंबर जाएंगे उतना टेन से डिवाइड होता जाएगा। ये कितने हैं, थ्री इंटू थाउजेंड है। तो एक्चुअली जो नेक्स्ट नंबर में जाएंगे इसके बाद वाला नंबर में, तो ये फाइव इंटू हंड्रेड है। तो ऐसा भी बोल सकते हैं कि ये थाउजेंड बाई टेन है। इसके बाद वाला नंबर ऐसा भी बोल सकते हैं कि ये थाउजेंड बाई एक जीरो और बढ़ा दिया हंड्रेड है, मतलब एवरी टाइम टेन इंक्रीज करो, या पहले टेन था फिर हंड्रेड आ गया, और टू को थाउजेंड डिवाइडेड बाई थाउजेंड, तो यहाँ पे एक और मल्टीप्लाई करना है टेन, तो यहाँ आ जाएंगे। तो इसी तरह अगर पॉइंट के बाद कोई नंबर है तो यहाँ ऑलरेडी वन है, तो यहाँ आप आएंगे पॉइंट के बाद कोई भी मानो यहाँ थ्री है तो this is three upon ten. और अगर ये दूसरा नंबर है यहाँ पे तो ये दूसरा वाला नंबर है that is four upon hundred. ये बेसिक फंडामेंटल है डेसिमल्स के। तो ये डेसिमल्स के फंडामेंटल यूज़ करके हम आगे चलते हैं कि कैसे करेंगे। तो और एक थोड़ा ज़्यादा समझ लेते हैं इसमें। मेरे को मालूम है आप सबको आता है, लेकिन ये सबको नहीं आता, तो जिसको नहीं आता है वो समझ ले, जिसको आता है वो थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर ले, जिसको नहीं समझना, समझ में आता है उसको भी तो समझने का अधिकार है, ठीक है। तो अगर हमें काटना है तो क्या करेंगे कि पॉइंट ज़ीरो पॉइंट फाइव है तो ज़ीरो एक ही नंबर है तो उसको हम टेन से मल्टीप्लाई करके फाइव टेन ज़ा फिफ्टी, और डेसिमल पॉइंट एक के आगे डेसिमल पॉइंट है तो दिस विल बी फाइव। लेकिन अगर पॉइंट फाइव टू है मल्टीप्लाई बाई टेन है तो ये फाइव टेन ज़ा फिफ्टी टू, तो एक दो स्टिल फाइव टेन ज़ा फिफ्टी टू नहीं फाइव टू ज़ीरो, तो एक दो यहाँ पे लगेगा। Fifty two five fifty two into ten is five hundred and twenty, तो दो के आगे लगेगा। तो सब अगर पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो थ्री है तो एक दो तीन, मतलब वन थाउजेंड मल्टीप्लाई कर दो आप, तो ये आपको थ्री मिल जाएगा। मतलब एक दो तीन, तीन पॉइंट हटाने हैं, तो जितने बार पॉइंट आपको हटाना है, एक बार हटाना है तो आप टेन मल्टीप्लाई करोगे, दूसरी बार पॉइंट आगे लेके जाना है तो हंड्रेड मल्टीप्लाई करोगे, तीसरी बार आगे लेके जाना है तो थाउजेंड मल्टीप्लाई करोगे, सिंपल। चलो अभी आगे बढ़ते हैं।
इसमें दो के बाद पॉइंट है, मतलब एक में पॉइंट टू फाइव के बाद है और एक में पॉइंट ज़ीरो फाइव है, तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे दोनों और को, तो काम हमारा आसान हो जाएगा। तो पॉइंट टू फाइव, देखिए पॉइंट हमेशा पॉइंट के बाद ट्वेंटी फाइव ऐसा नहीं बोलते, हमेशा point two five individual digit बोलना पड़ता है। जब पॉइंट के आगे का नंबर मतलब फुल नंबर बोलते हैं तभी ट्वेंटी फाइव या थ्री हंड्रेड बोलते हैं, लेकिन अगर तीन नंबर है तो थ्री टू फाइव ऐसा ही बोलेंगे, कभी थ्री हंड्रेड एंड ट्वेंटी फाइव ऐसा नहीं बोलेंगे। ये करेक्ट नहीं है, क्योंकि ये जब बोलने के टाइम सामने वाला नहीं समझता है। तो ये पॉइंट टू फाइव है, four F minus three is equal to point zero five into ten F minus nine. अभी दोनों को मैं हंड्रेड, यहाँ पे भी हंड्रेड मल्टीप्लाई कर लेता हूँ, यहाँ पे भी हंड्रेड मल्टीप्लाई कर देता हूँ। तो hundred into twenty five is point two five is, अभी देखिए यहाँ पे क्या होता है, ट्वेंटी पॉइंट टू फाइव है, तो ये इसको, ये इसको मिटाने के लिए एक दो डिवाइडेड बाई हंड्रेड करना पड़ेगा, तो मैंने direct multiply by hundred already कर दिया है, तो ये निकल जाएगा, तो बच जाएगा ट्वेंटी फाइव। ऐसे ही यहाँ पे पॉइंट ज़ीरो फाइव है, तो point zero five is nothing but five upon hundred, क्योंकि एक ज़ीरो दो ज़ीरो, तो फाइव अपॉन हंड्रेड, और इसको मैंने ऑलरेडी हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दिया तो हंड्रेड हंड्रेड कट जाएंगे, तो five into ten F minus nine. ठीक है, अभी तो आसान हो गया ना। बस एक नंबर ऐसा ढूंढना है जिससे आप आराम से मल्टीप्लाई कर सको और ये अपना काम आसान कर दे। तो ट्वेंटी फाइव फोर ज़ा हंड्रेड एफ, ट्वेंटी फाइव थ्री ज़ा सेवेंटी फाइव, फाइव टेन ज़ा फिफ्टी एफ, नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव। अभी फिफ्टी एफ को इधर कुदी मराते हैं, सेवेंटी फाइव को उधर मरा देते हैं, तो ये हो जाएगा, स्टेप करेंगे चलो, hundred F minus fifty F is equal to seventy five minus forty five, तो ये हो जाएगा फिफ्टी एफ इज, ये हो जाएगा थर्टी, तो F is equal to thirty upon fifty, dividing both the sides by fifty, zero zero cut जाएगा, तीन अपॉन पाँच। ओके, तो ये हमारा आज टू पॉइंट फाइव ख़त्म होता है। नेक्स्ट टाइम हम टू पॉइंट सिक्स लेंगे, बच्चों फिर से मिलेंगे। चलो बाय बाय।